नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सभी? आज एक बार फिर हम सभी लोग ऑनलाइन शिक्षण व्यवस्था के माध्यम से एक नया टॉपिक पढ़ने आए हैं। इस टॉपिक का नाम है कोलाइड का वर्गीकरण। शुरुआत करने से पहले मैं एक बार फिर आपके सामने एक नई लाइन को दोहराने जा रहा हूँ, प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। लाइन कुछ इस प्रकार से है कि जब टूटने लगे हौसले, जब टूटने लगे हौसले तो बस यह याद रखना, बिना मेहनत के हासिल तख्तो ताज नहीं होते, ढूंढ ही लेते हैं अंधेरों में भी अपनी मंजिल, क्योंकि जुगनू किसी रोशनी के मोहताज नहीं होते। जुगनू किसी रोशनी के मोहताज नहीं होते। इसी लाइन के साथ मैं अतुल कुमार शर्मा एक बार फिर आप सभी का अपने YouTube channel free chemistry by Sharma ji पर हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। प्यारे बच्चों, आज हम लोग कोलाइड के वर्गीकरण का एक नया तरीका पढ़ने वाले हैं। मैंने इससे पहले की प्रीवियस वीडियोज में कोलाइड के वर्गीकरण के दो तरीके आपको बताए हैं, जिनमें से बच्चों कुछ क्वेश्चंस नए बन कर के आएंगे, जैसे द्रव स्नेही कोलाइड और द्रव विरोधी कोलाइड, जो हम लोग अपने पिछले लेक्चर में पढ़ चुके हैं। आज कोलाइड के वर्गीकरण का जो नया तरीका है बच्चों, में परिक्षिप्त प्रवस्था के कणों के आधार पर है। परिक्षिप्त प्रवस्था और परिक्षेपण माध्यम आप सभी लोग जानते हैं। मैंने लगातार इन दो पॉइंट्स पर फोकस किया है और आपको बताया है। मैंने आपको बताया था जिस प्रकार विलयन में विलेय होता है, उसी प्रकार कोलाइड में परिक्षिप्त प्रवस्था होती है। जिस प्रकार विलयन में विलायक होता है, इसी प्रकार कोलाइड में परिक्षिप्त माध्यम होता है, अर्थात परिक्षेपण माध्यम होता है। तो क्लियर है परिक्षिप्त प्रवस्था क्या है? परिक्षिप्त प्रवस्था कोलाइड का विलेय भाग है और परिक्षेपण माध्यम क्या है? कोलाइड का विलायक भाग। तो परिक्षिप्त प्रवस्था यानी विलेय पदार्थ के कणों के आधार पर कोलाइड को तीन भागों में बांटा गया है। आप देख रहे हैं मैंने आपके सामने उन तीनों प्रकारों को नोट कर रखा है। तो परिक्षिप्त प्रवस्था के आधार पर कणों को कितने भागों में बांटा गया है बच्चों? तीन भागों में बांटा गया है। पहला बहुआणविक कोलाइड, कौन सा मैंने बोला? बहुआणविक कोलाइड। दूसरा बच्चों कौन सा है? बृहद आणविक कोलाइड। ध्यान रखना यहाँ पर बच्चों दो पॉइंट निकल करके आए हैं, बहुआणविक और दूसरा बृहद आणविक। हम लोग इन दोनों को पढ़ेंगे। और तीसरा बच्चों कौन सा प्रकार है? संगुणित कोलाइड। इस संगुणित कोलाइड को बच्चों सहचारी कोलाइड भी कहा जाता है। तो अब आपसे कोई पूछे कि प्रक्षिप्त प्रवस्था के कणों के आधार पर कोलाइड को कितने भागों में बांटा गया है, तो आप ध्यान रखना कोलाइड को तीन भागों में बांटा गया है, एक बहुआणविक कोलाइड, दूसरा बृहद आणविक कोलाइड और तीसरा संगुणित कोलाइड। संगुणित कोलाइड को मेरे को मेरे बच्चों सहचारी कोलाइड भी कहा जाता है। अगर सहचारी कोलाइड की बात अगर क्वेश्चन में एग्जाम में पूछी जाती है तो ध्यान रखना संगुणित कोलाइड और सहचारी कोलाइड दोनों एक ही हैं। चलिए हम लोग इन पर फोकस करते हैं। शुरुआत करने से पहले मैं आपसे फिर कहूँगा, हमारी जो प्रीवियस वीडियो थी उसका जो इम्पोर्टेंट टॉपिक आया था द्रव्य स्नेही कोलाइड और द्रव्य विरोधी कोलाइड, अच्छी तरीके से तैयार कर लेना, एग्जाम में बहुत अधिक पूछे जाते हैं। चलिए मैं इनको एक एक करके आपके सामने प्रस्तुत करता हूँ। सबसे पहले बात करेंगे बहुआणविक कोलाइड की। चलिए बच्चों हम लोग बात करते हैं सबसे पहले बहुआणविक कोलाइड की। यह बहुआणविक कोलाइड क्या होता है, एक एक पॉइंट को बच्चों बहुत ध्यान से समझिएगा। मैं आपके सामने एक एक पॉइंट को बहुत ही बारीकी से आपके सामने स्पष्ट करता हूँ। बहु को हम लोग इंग्लिश में पॉली भी बोलते हैं। पॉली का मतलब बहुत से, तो ये पॉली हो गया। और आणविक को बच्चों हम लोग क्या बोलते हैं, आप सभी को पता होगा, आणविक का मतलब मालिकुलर। क्या बोलते हैं बच्चों? मालिकुलर। तो क्या नाम निकल करके आएगा? पॉलीमालिकुलर। और आगे बच्चों कोलाइड। क्लियर हो गई बात? तो किस प्रकार के कोलाइड की हम लोग बात करने वाले हैं? हम लोग पॉलीमालिकुलर कोलाइड्स की बात करने वाले हैं। पॉलीमालिकुलर कोलाइड होते क्या हैं, मैं आपको एक एक बात समझाता हूं, समझिएगा बच्चों। इस प्रकार के कोलाइड में जो कोलाइडी कण होते हैं, बड़ा ध्यान से समझना मैं जो बात करने वाला हूं। यह जो बहुआणविक कोलाइड है, इस प्रकार के कोलाइडी विलयन में, अब मैं आपके सामने बात स्पष्ट करता हूं। इस प्रकार के कोलाइडी विलयन में बच्चों जो कोलाइडी कण होते हैं, मैं यहाँ पर लिखता हूँ, जो कोलाइडी कण होते हैं वे बच्चों ऐसे परमाणु या अणुओं के गुच्छे से बने होते हैं। बड़ा ध्यान रखना बच्चों, ये जो कोलाइडी कण हैं वो किससे मिलकर के बने होते हैं, मैं यहाँ पर नोट करता हूँ। ऐसे परमाणु या अणुओं के गुच्छे से, परमाणु या अणुओं के, क्या बताया मैंने, गुच्छे से मिलकर के बने होते हैं। कैसे परमाणु या अणुओं के गुच्छे से? जिनका जो आकार है बच्चों, जिनका आकार एक नैनोमीटर से कम होता है, एक नैनोमीटर से कम होता है। बात समझ में आ गई बच्चों? मैं आपके सामने अब इसी बात को बार-बार रिपीट करूंगा ताकि आपको बहुत अच्छी जानकारी मिल सके। तो बहुआणविक कोलाइड आपसे कोई पूछता है किसे कहते, तो आप क्या बताएंगे कि ऐसी कोलाइडी विलयन जिनमें उपस्थित कोलाइडी कण ऐसे परमाणु या अणुओं के गुच्छे से मिलकर के बनता है जिनके कणों का आकार एक नैनोमीटर से कम होता है। क्लियर हो गई बात? चलिए मैं एक बात और आपके सामने स्पष्ट करता हूं और इसको काफ़ी सरल तरीके से बताने का प्रयास करता हूं। हम यहाँ पर एक पात्र ले लेते हैं, ध्यान से समझिएगा बच्चों। जब आप लोगों को सारी जानकारी मिल जाए तब बच्चों कमेंट्स बॉक्स में यस जरूर लिख देना। ये देखिए बच्चों, मैंने एक पात्र ले लिया, ध्यान से समझने का प्रयास करना। इस पात्र में बच्चों मैं क्या करता हूँ, इस बहुआणविक कोलाइड के कोलाइडी विलयन को भर देता हूँ। ये मैंने इसके अंदर कोलाइडी विलयन को भर दिया। यह कोलाइडी विलयन कौन सा है? बहुआणविक कोलाइडी विलयन है। कैसा है बच्चों? बहुआणविक कोलाइडी विलयन है। बहुआणविक कोलाइडी विलयन हमने बच्चों इसके अंदर भर दिया। अब इसका मैं एक कण ले लेता हूँ। मान लेते हैं मैंने एक कण यहाँ पर बना दिया, ये इसका एक कण हो गया। तो अब यह जो एक कण है ये किससे मिलकर के बना होगा? ये बच्चों जो एक कण मैंने आपके सामने लिखा है ये बहुत से छोटे छोटे, देखिए मैं यहाँ पर लिखता हूँ, ये जो एक कण है वह बहुत से छोटे छोटे कणों से, इन कणों में परमाणु भी हो सकते हैं। ये देखिए ये जो कण ये बहुत से छोटे छोटे कणों से मिलकर के बना होगा। ये छोटे छोटे जो कण हैं वो परमाणु भी हो सकते हैं। मैं यहाँ पर परमाणु लिखता हूँ और परमाणु के साथ साथ बच्चों अणु भी हो सकते हैं। लेकिन ऐसे परमाणु या अणु होंगे जिनका आकार एक नैनोमीटर से क्या होगा बच्चों, एक नैनोमीटर से कम होगा। आई होप अब आपके सामने सारी बातें स्पष्ट हो गई होंगी। तो अब कितने बच्चे कोलाइडी विलयन के इस प्रकार को समझ गए कि बहुआणविक कोलाइड क्या होता है? मैं उम्मीद करता हूं आप सभी लोग कोलाइडी विलयन के इस प्रकार की जानकारी रखते हैं, सभी को जानकारी मिल गई। मैं एक बार फिर से इस बहुआणविक कोलाइड को स्पष्ट करता हूं और उसके बाद बच्चों फिर मैं दूसरे प्रकार पर जाता हूं। तो बहुआणविक कोलाइड क्या होते हैं? बहुआणविक कोलाइड वे कोलाइड होते हैं जिनके कोलाइडी विलयन में ऐसे कोलाइडी कण उपस्थित होते हैं जो छोटे-छोटे कई परमाणुओं एवं अणुओं के गुच्छे से मिलकर के बनते हैं। और इन परमाणु या अणुओं के जो गुच्छे हैं इनमें कणों का आकार कितना होता है? एक नैनोमीटर से कम होता है। समझ में आ गई? जैसे मैंने यहाँ पर एक पात्र ले लिया और इस पात्र में बच्चों मैंने बहुआणविक कोलाइड भर दिया। इस बहुआणविक कोलाइड का मैंने एक कण ले लिया। ये कण किससे मिलकर के बना होगा? ये परमाणु या अणुओं के गुच्छे से मिलकर बना होगा। और इस गुच्छे में जो परमाणु या अणु होंगे उसके कणों का आकार बच्चों कितना होगा? एक नैनोमीटर से कम होगा। बात समझ में आ गई सब लोगों के? आई होप आपको बहुआणविक कोलाइड समझ में आ गया होगा। मैं इसके एग्जाम्पल की बात करता हूँ। देखिए बच्चों, मैंने इसके एग्जाम्पल को आपके सामने लिख रखा है। पहला एग्जाम्पल बच्चों स्वर्ण सॉल और दूसरा एग्जाम्पल बच्चों सल्फर सॉल। स्वर्ण सॉल में सॉल बच्चों मैं आपको बताऊंगा, जब इस पर क्वेश्चन बनेगा तो मैं सॉल बताऊंगा सॉल क्या होता है। गाढ़ापन मान लीजिए, तब तक आप अपने माइंड में इसको गाढ़ापन मान के चलिए, मैं आपको आगे चर्चा करूंगा। तो ये जो स्वर्ण साल आप देख रहे हैं, इस स्वर्ण साल को हम लोग बहुआणविक कोलाइड भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि स्वर्ण साल में जो कोलाइडी कण होते हैं, स्वर्ण साल में बच्चों जो कोलाइडी कण उपस्थित होते हैं वे किससे मिलकर के बनते हैं? वे स्वर्ण के परमाणुओं से मिलकर बनते हैं। किससे मिलकर बनते हैं बच्चों? स्वर्ण के परमाणुओं से मिलकर के बनते हैं। जब स्वर्ण के परमाणु परस्पर जुड़ करके इस तरीके से परस्पर जुड़ करके क्या बना लेते हैं? ये गुच्छा बना लेते हैं। क्या बना लेते हैं बच्चों? गुच्छा बना लेते हैं। और गुच्छे के बनने से कौन सा कण बनता है? कोलाइडी कण बनता है। यही हम लोगों ने परिभाषा भी पढ़ी थी कि ऐसे कोलाइडी विलयन जिनमें कोलाइडी कण छोटे-छोटे परमाणु या अणुओं के गुच्छे से मिलकर बने होते हैं और इस गुच्छे में परमाणु या अणुओं के कणों का आकार बच्चों एक नैनोमीटर से कम होता है। मैं सल्फर साल की बात करता हूँ। सेम बच्चों, सल्फर साल में भी जो कोलाइडी कण होंगे, क्या होंगे बच्चों? कोलाइडी कण। स्वर्ण साल में स्वर्ण के परमाणु थे और कोलाइडी कण में बच्चों सल्फर के परमाणु। किसके परमाणु होंगे बच्चों? सल्फर के परमाणु होंगे। किस रूप में जुड़े रहेंगे? गुच्छे के रूप में जुड़े रहेंगे। और ये गुच्छा क्या बन जाएगा? कोलाइडी कण बन जाएगा। इस गुच्छे में जो परमाणु अथवा अणु होंगे उनका आकार एक नैनोमीटर से कम होगा। I hope आपको ये बात समझ में आ गई होगी और आप लोग बहुआणविक कोलाइड को आसानी से समझ गए होंगे। चलिए हम लोग दूसरे प्रकार की बात करते हैं। बच्चों अब हम लोग दूसरे पॉइंट का जिक्र करेंगे। दूसरा पॉइंट बच्चों अपने सामने बृहद आणविक कोलाइड है। बृहद आणविक, बृहद का मतलब बच्चों मैक्रो। क्या होगा बच्चों? मैक्रो। मैक्रो का मतलब होता है बहुत बड़ा। मैक्रो का बच्चों क्या मतलब होता है? मैक्रो का मतलब होता है बहुत बड़ा। मैक्रो साथ में आणविक अर्थात मॉलिक्यूलर। तो इसका क्या नाम होगा बच्चों इंग्लिश में? इसको हम लोग बोलेंगे मैक्रो मॉलिक्यूलर कोलाइड्स। क्लियर हो गई बात? मैक्रो मॉलिक्यूलर कोलाइड्स। तो I hope आपको इतनी बात समझ में आ गई होगी कि बृहद आणविक कोलाइड को मैक्रो मॉलिक्यूलर कोलाइड्स कहते हैं। जबकि इससे पहले हम लोगों ने बहुआणविक कोलाइड पढ़ा, जिसको हम लोग पॉलीमॉलिक्यूलर कोलाइड कहते थे। उसको ध्यान में रखना, तभी हम लोग इसकी परिभाषा दे पाएंगे। बच्चों बृहद आणविक कोलाइड वे कोलाइड होते हैं जिसमें स्वयं कोलाइडी कण उपस्थित होता है। जिसमें क्या उपस्थित होता है? जिसमें कोलाइडी कण उपस्थित होता है। पॉइंट नोट करना, क्या उपस्थित होता है? कोलाइडी कण उपस्थित होता है। और हम सब जानते हैं कोलाइडी कण का जो आकार है बच्चों कितना होता है, जरा एक बार मुझे बताइए। कोलाइडी कणों का आकार एक नैनोमीटर से एक हजार नैनोमीटर तक होता है। एक नैनोमीटर से एक हज़ार नैनोमीटर तक होता है। क्लियर हो गई बात। साथ ही साथ एक बात मैं और बताना चाहूँगा कि इस प्रकार का जो कोलाइडी कण है, मैं आपको बड़ा ध्यान से सुनिएगा, इस प्रकार के जो कोलाइडी कण हैं इनकी उपस्थिति के कारण ये जो बृहद आणविक कोलाइड है इसका जो अणुभार है, क्या है बच्चों, जो अणुभार है वो उच्च हो जाता है। कैसा हो जाता है बच्चों? उच्च हो जाता है। अब आप देखिएगा, हम लोगों ने जो इससे पहले बहुआणविक पढ़ा था उसमें कोलाइडी कण उपस्थित नहीं था, उसमें कई छोटे-छोटे कण जिनका आकार एक नैनोमीटर से कम होता था वे आपस में गुच्छा बना लेते थे, और जब गुच्छा बहुत बड़ा हो जाता था, एक नैनोमीटर से एक हज़ार नैनोमीटर की रेंज में जब वो गुच्छा आ जाता था तब क्या बन जाता था? कोलाइडी कण बन जाता था। यही तो हम लोगों ने पढ़ा है। लेकिन बृहद आणविक में क्या है? बृहद आणविक कोलाइड में ऐसा कण उपस्थित होता है जिसका आकार एक नैनोमीटर से एक हज़ार नैनोमीटर के बीच में होता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं? कोलाइडी कण कहते हैं। परिभाषा क्या होगी? वे कोलाइड जिनमें स्वयं कोलाइडी कण उपस्थित होता है, इसको हम लोग बृहद आणविक कोलाइड कहते हैं। कोलाइडी कण का आकार एक नैनोमीटर से एक हज़ार नैनोमीटर के बीच में होता है। कोलाइडी कण उपस्थित होने के कारण बृहद आणविक कोलाइड का अणुभार मेरे बच्चों कैसा हो जाएगा? उच्च हो जाएगा। जैसे मैं इसके भी एग्जाम्पल की बात करता हूँ। एग्जाम्पल के रूप में बच्चों मैं आपको बता दूं, इसके एग्जाम्पल के रूप में हम लोग प्रोटीन को यूज करते हैं। प्रोटीन को या ऐसे मान लीजिएगा कि जितने भी बहुलक होते हैं, एक एग्जाम्पल और लिखता हूँ सेलुलोज। तो प्रोटीन, सेलुलोज या फिर जितने भी बच्चों बहुलक हैं, आप सभी लोग बहुलक जानते ही हैं कि जब छोटी-छोटी इकाइयाँ परस्पर जुड़ जाती हैं तब उनको हम लोग बहुलक कहते हैं। तो आई होप आपको बृहद आणविक कोलाइड समझ में आ गया होगा। ऐसे कोलाइड जिनमें स्वयं कोलाइडी कण उपस्थित होता है, किसी भी प्रकार के गुच्छे की जरूरत नहीं, किसी भी प्रकार के कणों को जुड़ने की जरूरत नहीं, स्वयं कोलाइडी कण उपस्थित होता है जिसका आकार एक नैनोमीटर से एक हज़ार नैनोमीटर के बीच में होता है। और कोलाइडी कण उपस्थित होने के कारण बच्चों इस प्रकार के बृहद आणविक कोलाइड का जो अणुभार है वो उच्च हो जाता है। सभी प्रकार के बहुलक, यहाँ तक प्रोटीन, सेलुलोज एवं अन्य सभी बहुलक भी इसके एग्जाम्पल के रूप में हम लोग प्रयोग कर सकते हैं। आई होप आपको बृहद आणविक कोलाइड समझ में आ गया होगा। एक बार बच्चों कमेंट्स बॉक्स में यस जरूर लिखेंगे। चलिए हम लोग तीसरे पॉइंट का जिक्र करते हैं। तीसरे पॉइंट को हम लोग किस तरह से याद रखेंगे।
तीसरा बच्चों जो अपने पास प्रकार है उसको हम लोग संगुणित कोलाइड भी कहते हैं और इसी को बच्चों हम लोग सहचारी कोलाइड भी कहते हैं। यह बहुत इंपॉर्टेंट कोलाइड है, एग्जाम में बच्चों इससे क्वेश्चन को पूछा जा सकता है, इसीलिए इसको समझने का प्रयास करें। यदि आपके समझ में आ जाता है तो कृपया कमेंट्स बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएँ। संगुणित कोलाइड्स को हम लोग बच्चों कंजुगेटिव कोलाइड्स भी कहते हैं, कंजुगेटिव कोलाइड्स भी कहते हैं। कंजुगेटिव से एक अर्थ निकलता है, एक स्पेलिंग निकलती है कंजुगेशन। क्या निकलती बच्चों? कंजुगेशन। तो ये कंजुगेशन से शब्द बना है कंजुगेटिव। कंजुगेशन को हम लोग हिंदी में संगुणन कहते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? संगुणन कहते हैं। अब आप पूछेंगे सर संगुणन क्या चीज़ है, मैं बताता हूं आपको कि संगुणन किसे कहते हैं। देखिए बच्चों, मैं यहाँ पर कुछ कण बनाता हूँ और ये कण कैसे हैं, ये सब अलग-अलग हैं। क्लियर हो गई? ये सब कैसे हैं? ये सब अलग-अलग हैं। अब अगर किसी तरीके से, किसी विधि के द्वारा अगर इन सबको आपस में जोड़ दिया जाए इस तरीके से, तो बच्चों ये आपस में जुड़ करके किसी एक नए कण का निर्माण कर लेंगे। बात समझ में आ गई? ये अलग-अलग बिखरे हुए कण यदि किसी प्रकार से जुड़ करके कोई एक नया कण बना लेते हैं, तो इन सभी के इस प्रकार जुड़ करके एक नए कण को बनाने की प्रक्रिया बच्चों संगुणन कहलाती है। आई होप आप सभी को संगुणन समझ में आ गया होगा। क्लियर हो गई बात? तो संगुणन का हम लोगों ने अर्थ समझ लिया, मतलब छोटे-छोटे से कण जुड़ करके बड़े कण का निर्माण करते हैं, यह प्रक्रिया संगुणन कहलाती है। अब इस संगुणन से ही यह शब्द बना है कंजुगेटिव, अर्थात संगुणित। तो मैं कह सकता हूं कि इस संगुणित में इस संगुणन की प्रक्रिया कहीं ना कहीं मेरे बच्चों इन्वॉल्व जरूर होगी। कहीं ना कहीं पर इस संगुण, संगुणित कोलाइड में कहीं ना कहीं बच्चों इस संगुणन की प्रक्रिया का समावेश जरूर होगा। चलिए हम लोग पढ़ते हैं क्या है ये संगुणित कोलाइड। चलिए बच्चों समझिए। बच्चों कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं, पॉइंट समझना, पॉइंट को नोट करना। कुछ पदार्थ बच्चों ऐसे होते हैं, मैं देखिए यहाँ पर कोई एक पदार्थ लिख देता हूँ, मैंने ऊपर पदार्थ लिख रखा है और यहाँ पर बच्चों मैं इस पदार्थ का विलयन लेता हूँ।
इस पदार्थ का बच्चों मैं विलयन लेता हूँ, लेकिन किस प्रकार से? एक प्रकार के विलयन की जो सांद्रता है बच्चों वह निम्न है और एक प्रकार के विलयन की जो सांद्रता है बच्चों वह उच्च है। मैंने एक पदार्थ लिया और इस पदार्थ के विलयन को दो तरह से आपके सामने रखा है। एक विलयन ऐसा है जिसकी सांद्रता बच्चों निम्न है और एक ऐसा है जिसकी सांद्रता बच्चों उच्च है। क्लियर हो गई बात। अब बच्चों निम्न सांद्रता का जो विलयन होगा, किसका? किसी भी पदार्थ का, मैं बता दूं आपको कि पदार्थ का जो निम्न सांद्रता पर विलयन होगा वह किसकी भांति कार्य करेगा, मैं आपको सामने यहाँ पर लिखता हूँ। निम्न सांद्रता का जो विलयन है बच्चों वह विद्युत अपघट्य की भांति कार्य करेगा। किसकी भांति कार्य करेगा? विद्युत अपघट्य की भांति कार्य करेगा। पॉइंट ध्यान रखना जो मैं बता रहा हूँ। बच्चों कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जिन जिनका निम्न सांद्रता का जो विलयन है वह विद्युत अपघट्य की भांति कार्य करता है, परंतु उच्च सांद्रता का जो विलयन है, उच्च सांद्रता की स्थिति में बच्चों होता क्या है, मैं आपको बता दूं कि जो कण हैं वे कण आपस में बच्चों जुड़ने लगते हैं। जो कण हैं वो आपस में जुड़ने लगते हैं। कब जुड़ने लगते हैं? जब सांद्रता कैसी होती है बच्चों? जब सांद्रता उच्च होती है। ध्यान रखना जिस तरह की मैं बात बता रहा हूँ। निम्न सांद्रता का मतलब कणों की संख्या कम, उच्च सांद्रता का मतलब कणों की संख्या ज़्यादा। निम्न सांद्रता पर पदार्थ का जो विलयन है वह विद्युत अपघट्य की भांति कार्य करता है, और जब सांद्रता बढ़ा देते हैं तो कणों की संख्या बढ़ जाने के कारण वे आपस में बच्चों जुड़ने लगते हैं। और जब जुड़ने लगते हैं तो मैंने आपको बताया बच्चों कि जुड़ने की इस प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, हम लोग जुड़ने की प्रक्रिया को संगुणन कहते हैं। क्या कहते हैं? संगुणन कहते हैं। और जब ये कण आपस में जुड़ जाते हैं तो जुड़ करके बच्चों ये आकार कितना प्राप्त कर लेते हैं, एक नैनोमीटर से एक हज़ार नैनोमीटर तक का बच्चों ये आकार प्राप्त कर लेते हैं। कितना आकार बच्चों प्राप्त कर लेते हैं? एक नैनोमीटर से एक हज़ार नैनोमीटर तक का बच्चों ये आकार प्राप्त कर लेते हैं। और मैं आपके सामने कह चुका हूँ कि जब इतना आकार मिल जाएगा तो विलयन क्या कहलाएगा? विलयन कहलाएगा बच्चों कोलाइडी विलयन। क्या कहलाएगा बच्चों? कोलाइडी विलयन कहलाएगा। आई होप आपको यहाँ तक सारी बातें समझ में आ गई होंगी। फिर एक बार सुन लीजिएगा, अगर आपसे कोई पूछे कि पदार्थ का जो विलयन है वह निम्न सांद्रता पर विद्युत अपघट्य की भांति कार्य करता है, परंतु उच्च सांद्रता पर बच्चों वह कोलाइडी विलयन की भांति कार्य करता है, क्यों?
तो आप क्या बताएँगे कि पदार्थ का विलयन यदि उच्च सांद्रता का है तब कणों की संख्या बढ़ जाने के कारण बच्चों उनमें संगुणन हो जाता है। संगुणन का मतलब वे कण आपस में जुड़ने लगते हैं और संगुणन के कारण बच्चों आकार कितना हो जाता है, एक नैनोमीटर से एक हज़ार नैनोमीटर तक हो जाता है। और जब बच्चों कणों का आकार इतना हो जाएगा तो कण का क्या कहलाएँगे, कोलाइडी कण कहलाएँगे। और जिस विलयन में कोलाइडी कण होंगे उस विलयन को क्या बोलेंगे, कोलाइडी विलयन बोलेंगे। आई होप यहाँ तक आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी। यदि यहाँ तक सारी बातें समझ में आ गई हैं तो कृपया बच्चों कमेंट्स बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएँ। कुछ अन्य प्रश्न मैं आपके सामने रखता हूँ, उन पॉइंट को समझिएगा। बच्चों एक प्रश्न यहाँ से बन सकता है, यहाँ तक सारी बातें सबकी समझ में आ गई हैं, यहाँ तक किसी को समस्या हो एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और वीडियो को बार बार रिपीट करके देखिए मेरे बच्चों, तभी आपके सामने सारी बातें स्पष्ट हो जाएँगी। वीडियो को बार बार रिपीट करते रहिए, बार बार देखते रहिए, मैं आगे की बात को स्पष्ट करता हूँ। बच्चों संगुणन के पश्चात जो ये कण बनेगा, संगुणन के पश्चात जो ये कण बनेंगे इनको बच्चों हम लोग संगुणित कण बोलेंगे। संगुणन के पश्चात जो ये कण बनेंगे उसको हम लोग क्या बोलेंगे, हम लोग संगुणित कण बोलेंगे। और पेपर में ये क्वेश्चन अलग तरह से पूछा जाता है क्योंकि संगुणित कणों को एक नाम दिया जाता है जिसको हम लोग मिसेल कहते हैं। It is the most important point 2021 के लिए। 2021 के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि मिसेल क्या होते हैं। तो क्या होते हैं मिसेल? तो पदार्थ का जो उच्च सांद्रता, बहुत ही ध्यान रखिएगा। तो क्या है बच्चों मिसेल? पदार्थ का जो उच्च सांद्रता का जो विलयन है उस विलयन में जो कण उपस्थित हैं वे कण संगुणन के कारण जुड़ जाते हैं और जुड़ करके बच्चों संगुणित कण कहलाते हैं। और ये संगुणित कण इनको हम लोग क्या बोलते हैं, इनको नाम दिया जाता है मिसेल। क्लियर हो गई बात? क्या नाम दिया जाता है बच्चों? मिसेल नाम दिया जाता है। और एक बात बता दूँ, जिस सांद्रता पर, जिस सांद्रता पर अपने को मिसेल प्राप्त होता है, जिस सांद्रता पर अपने को मिसेल प्राप्त होता है उस सांद्रता को क्या कहते हैं, तो मैं उसका भी जिक्र कर दूं, पॉइंट ध्यान रखना। जिस सांद्रता पर अपने को मिसेल प्राप्त होगा उस सांद्रता को क्रांतिक, मैं यहाँ पर नोट किए देता हूँ, आप लोग अपनी कॉपी पर नोट कर लेना। उस सांद्रता को क्रांतिक मिसेल सांद्रता कहते हैं।
क्या बोलेंगे बच्चों? क्रांतिक मिसेल सांद्रता। जिस सांद्रता पर यह मिसेल प्राप्त होगा, मिसेल क्या चीज है? संगुणित कण है। मिसेल क्या चीज है? संगुणित कण है। तो ध्यान रखना, जिस सांद्रता पर यह मिसेल प्राप्त होगा उस सांद्रता को क्रांतिक मिसेल सांद्रता भी कहते हैं। क्लियर हो गई? यहाँ तक सारी बातें समझ में आ गई सब लोगों के? यहाँ तक किसी को कोई समस्या हो तो कमेंट्स बॉक्स में मुझे जरूर बताएं। क्लियर हो गई बात बच्चों? एक बात और बता दूं कि जिस ताप पर ये मिसेल अपने को प्राप्त होंगे, जिस ताप पर अपने को ये मिसेल प्राप्त होंगे उस ताप को बच्चों हम लोग क्राफ्ट ताप कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? क्राफ्ट ताप कहते हैं। देखिए कितनी डिटेल बच्चों इसकी निकल कर के आई है, इसीलिए आपको मैं एक बार इसको फिर रिपीट कराता हूँ। तो संगुणित कोलाइड या सहचारी कोलाइड क्या होते हैं? तो मैंने आपको बताया कि कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जिनकी निम्न सांद्रता पर जो विलयन है विद्युत अपघट्य का कार्य करता है, और उच्च सांद्रता पर जो विलयन है वह उच्च सांद्रता पर बच्चों जो विलयन है उसके कण संगुणन के कारण जुड़ जाते हैं और जुड़ करके संगुणित कण कहलाते हैं। इन कणों का आकार एक नैनोमीटर से एक हज़ार नैनोमीटर के बीच में होता है, इसीलिए इस प्रकार के कणों को कोलाइडी कण कहते हैं। या फिर मैं ऐसे कह सकता हूं कि ये कोलाइडी कण बनते ही बच्चों पदार्थ का जो विलयन है वह कोलाइडी विलयन कहलाता है। इस प्रकार के संगुणित कणों को मिसेल कहा जाता है और जिस उच्च सांद्रता पर ये मिसेल प्राप्त होते हैं उस सांद्रता को बच्चों क्रांतिक मिसेल सांद्रता कहते हैं। क्लियर हो गई? और जिस ताप पर ये मिसेल प्राप्त होते हैं उस ताप को हम लोग बच्चों क्राफ्ट ताप कहते हैं। आई होप आपके सामने मैंने कंप्लीट डिटेल आपके सामने रखी है। आप अपनी कॉपी पर इस कंप्लीट डिटेल को नोट कर लें। एग्जाम में क्वेश्चन कहाँ से बनेगा बच्चों ना आपको पता है ना मुझे पता है, लेकिन मैं आपके सामने एक एक पॉइंट को क्लियर करता हूं ताकि अगर यहां से क्वेश्चन बने तो आपका क्वेश्चन छूटने ना पाए। आई होप मैंने आज आपके सामने कोलाइडी विलयनों के एक नए प्रकार को रखा। परिक्षिप्त प्रवस्था के आधार पर कणों को किस प्रकार से हम लोग बांट सकते हैं, मैंने आपके सामने कंप्लीट डिटेल रखी है। तो कितने भागों में बांट सकते हैं? तीन भागों में बांट सकते हैं। कौन-कौन से मैं आपको बता चुका हूँ। बहुआणविक कोलाइड, बृहद कोलाइड और तीसरा संगुणित कोलाइड। अगर बच्चों आपको यह लेक्चर अच्छा लगा हो तो कृपया मेरे लेक्चर को आप लोग लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ शेयर भी करेंगे और कमेंट्स करके बच्चों मेरा मोटिवेशन बढ़ाएंगे। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं एक बार फिर आपके सामने उपस्थित होता हूं। तब तक के लिए घर पे रहिए, सेफ रहिए।